आज के वीडियो में जनरली आप थंबनेल से पता कर लिए होंगे कि आज हम लोग क्या करने वाले हैं। तो जनरली आज का पूरा वीडियो हमारे साइंस को कैसे आप 95 प्लस स्कोर कर सकते हैं उसके बारे में रहेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के हम आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपको 95 प्लस स्कोर करना है, छोटा नंबर नहीं है। 95 प्लस कहने का मतलब कि आप 100 में से 95 की बात कर रहे हैं तो दैट इज़ 95 परसेंट। तो आपको 95 परसेंट मार्क्स हर सब्जेक्ट में करने का तरीका मैं बताऊंगा। तो starting with a science, science क्योंकि आप ज़्यादा पढ़ते हैं, जैसे साइंस स्ट्रीम में बच्चे वो बॉयज़ हो या गर्ल्स हो वो दोनों ज़्यादा पढ़ते हैं मेरे हिसाब से। तो साइंस में आप 95 प्लस स्कोर कैसे कर सकते हैं, तो मैं ये आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कैसे आप उसको पढ़िए, कितना टाइम आप साइंस पे दीजिए और किस तरह की तैयारी रहेगी तो आपका साइंस में 95 प्लस स्कोर आपका रखे हो पाएगा। तो चलिए वीडियो को आगे आगे हम लोग देखते हैं। तो जनरली 95 प्लस स्कोर करने के लिए दो चार बातें हैं जिसको आपको हमेशा ध्यान रखना है। सबसे पहले अगर हम बात करें कि सबसे पहले आपको क्या करना है, how to achieve your goal, आप कैसे अपने गोल तक पहुंच सकते हैं। तो जनरली आपको करना क्या होगा, 95 प्लस आपको स्कोर करना है। जैसा कि हम लोगों को पता है कि आपका क्लास टेंथ में इस साल 2020, अ, 2021 यहाँ पे आपको क्या कर दिया गया है कि आपका सेकंड, अ, फर्स्ट टर्म जो एग्जाम होगा वो फुल्ली MCQ बेस्ड होगा। तो देखिए MCQ बेस्ड होगा, इसका मतलब सिर्फ MCQ करेंगे तो हमारा काम हो जाएगा? नहीं, सिर्फ MCQ करने से हमारा काम नहीं होगा। तो सबसे पहले काम क्या करेंगे, तो सबसे पहला काम देखिए आपको क्या करना है कि आपको NCERT से स्टार्ट करना है। कहाँ से स्टार्ट करना है? NCERT से। अब बोलोगे NCERT से स्टार्ट कैसे करेंगे सर, हाउ? तो जनरली आपको करना क्या है कि देखिए आप किसी भी पार्टिकुलर सब्जेक्ट्स, या मान लीजिए आप केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, फिजिक्स पढ़ रहे हो या बायो पढ़ रहे हो, तो आप क्या करते हो कि पहली बात आप तो स्टार्ट करते हो, अगर मान लीजिए कि आपको यहाँ पे केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन पढ़ना है, तो आप क्या करते हो कि सबसे पहले आप NCERT को पढ़ना नहीं शुरू करते हो, रीड नहीं करते हो। सबसे पहले आप क्या करते हो कि किसी, अ, यूट्यूब पे गए, किसी भी आपका, अ, वहाँ पे सर्च किए, जिसका आया अच्छा आपको लगा उसका आप फटाक से वीडियो देखना स्टार्ट कर दिए। नहीं, it is not a good thing for you, ये आपके लिए बहुत ही गलत है। आप जब तक NCERT को खुद से नहीं पढ़िएगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वीडियो ना देखने से फ़ायदे नहीं है, बट आप जब सेल्फ करोगे ना तो वो ज़्यादा आपको मोटिवेट करेगा, ज़्यादा आपको समझ में आएगा। जैसे मैं बता रहा हूँ, आप एक बार करके ट्राई करके देख सकते हैं, इसमें आपका कुछ जाएगा नहीं। सबसे पहले क्या करिए आप, अगर आपके पास NCERT अवेलेबल है तो आप NCERT को पढ़ सकते हैं। अगर आपके पास इस चांद अवेलेबल है आप इस चांद को पढ़ सकते हैं।
तो जनरली आपको क्या करना है, जिस भी पब्लिकेशन की बुक है पहले आप उसको रीड करें। अगर मान लीजिए आपके पास एनसीईआरटी है तो द बेस्ट है आपके लिए, आप एनसीईआरटी को एक बार पढ़िए, क्योंकि समय कम लगता है, लगभग सारा टॉपिक आपका कवर हो गया। तो स्टार्ट करने से पहले आप किसी चैप्टर को जनरली आप वीडियो देखने से पहले आप क्या करिए कि एनसीईआरटी को रीड करिए। और ये नहीं कह रहा हूँ कि एक दिन में सारे एनसीईआरटी को आपको रीड करना है। मान लीजिए आपने स्टार्ट किया, आपने टाइप्स ऑफ रिएक्शन खत्म कर दिए रीड करके, तो उतने तक का ही हम कहीं से वीडियो देखेंगे ताकि हमको कुछ समझ में आए। अगर एक्स्ट्रा भी देख लेंगे तो क्या जाएगा, कुछ नहीं जाएगा। तो जनरली आपको क्या करना है कि उतना पार्ट बाय पार्ट आपको वर्क करना है। आपने मान लीजिए कि एनसीईआरटी का बुक उठाया, आपने रीड किया, दैट उसके बाद जब आप वो वीडियो देखिएगा तो आपको वो ज़्यादा बेनिफिट करेगा, क्योंकि आपको पता होगा कि हाँ अगर आपसे बाई चांस, देखिए कैसे माइंड वर्क करता है, आप गेम खा-, गेम खेलते तो जनरली गेम खेलने के समय क्या होता है कि कुछ कुछ वर्क जो है, जैसे आपको कहाँ पे जंप करना है, कहाँ पे फायर करना है, कहाँ पे मूव करना है, तो ये सारा चीज़ आपका माइंड कैलकुलेट करके बताते रहता है, हाँ ऐसे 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 करना। तो जनरली सेम काम यहाँ पे भी होगा। जैसे ही आप एनसीईआरटी से रीड रखेंगे तो नेक्स्ट टॉपिक जब आपको बोला जाए कि अब ये पढ़ना है, और आपसे जब मान लीजिए कि ऑनलाइन में भी सर लोग बोलते हैं कि ये चीज़ क्या होगा, तो आप माइंडली बता पाएंगे कि हाँ ये चीज़ हमने पढ़ रखा है, और उसके प्रति माइंड आपका पहले से ही एक्टिव रहेगा। तो माइंड को एक्टिव रखना जरूरी है। ऑनलाइन वीडियो में जनरली क्या होता है, अगर आपने पहले से रीड नहीं किया है, मैं पढ़ा रहा हूँ या कोई भी यूट्यूबर आपको पढ़ा रहा है, तो जनरली जब पढ़ा रहा है तो आपका कनेक्शन उनके साथ बहुत ही अच्छा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपको जो नेक्स्ट चीज़ वो पढ़ाने वाला है वो आपको पता नहीं, मतलब उसके बारे में थोड़ा बहुत भी आपको नॉलेज नहीं है। तो जब बताया जाएगा और पहले टाइम में ही स्प्लिट कर जाएगा तो आप उसको समझने की कोशिश नहीं करिएगा। तो इस पर बहुत ज़्यादा वर्क करना है। तो पहला काम एनसीईआरटी आपको पढ़ना है, स्टार्ट करना है विथ एनसीईआरटी, या फिर जिसके पास इस चांद है वो इस चांद को पढ़ सकता है। पहले पढ़ने का काम करना है। देन आप किसी भी पार्टिकुलर, अगर आपको लगता है कि आपको समझ में आ गया है तो आप उस चीज़ को छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट आपको जो काम करना है, इस चांद को भी यूज़ कर सकते हैं आप लोग, एनसीईआरटी स्टार्ट कर सकते हैं या इस चांद, ये भी बेसिक आपको खुद से रीड करने के लिए बहुत अच्छा ये बुक है। तो आप यहाँ से दो काम कर सकते हैं, एनसीईआरटी स्टार्ट कर सकते हैं, इस चांद स्टार्ट करते हैं। That's video for only first term exam, how to get 95% first term में। फिर मैं सेकेंड टर्म का अलग इंडिविजुअली बना के दे दूंगा आपको।
तो देखिए फर्स्ट टर्म आपका MCQ, MCQ बेस्ड है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप ऑब्जेक्टिव करना छोड़ देंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ऑब्जेक्टिव तो आपको करने ही करने हैं, और सॉरी आप थ्योरी करना आपको ज़्यादा ज़रूरी है। तो थ्योरी हमें यहाँ एनसीईआरटी से मिल जाएगा और एस चांद से अगर आप दोनों कर लेते तो और भी बेस्ट है आपके लिए। तो जनरली यहाँ से आपको एनसीईआरटी एस चांद का काम करना है। उसके बाद देखिए जब आप ये दोनों काम कर लीजिएगा तब आपको इससे रिलेटेड जो MCQ है, MCQ के क्वेश्चंस हैं वो आपको करने हैं, ठीक है। अब देखिए इसका पैटर्न क्या रहेगा, आप किस तरीके से साइंस को पढ़ेंगे आपका कवर अप हो जाए। तो पहले तो अगर आपको एक टाइम शेड्यूल मैं बोल दूं तो एक घंटे आपके पास छह सब्जेक्ट हैं, एक घंटे हर दिन अगर आप एक सब्जेक्ट पे देते हैं तो ये आपके लिए बहुत होगा। मैथ पे थोड़ा ज़्यादा टाइम देना, लेकिन मेरे हिसाब से अगर एक एक घंटे का भी आप देते हैं, अगर आपका एग्ज़ाम्स मान लीजिए मार्च में लिया जाएगा तो आपके पास अच्छा खासा टाइम ड्यूरेशन है आपके पास भी, तो एक घंटे का प्रतिदिन आपको वर्क करना है पर चैप्टर चैप्टर पर आपके सब्जेक्ट्स पे। तो जनरली यहाँ पे आपको क्या करना, वन आवर का आपका साइंस पे काम करना है। आप इसको 45 मिनट्स भी कर सकते हो, 40 मिनट्स भी कर सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है। तो 45 या 40 मिनट्स में आप क्या कर पाइएगा, तो एक घंटे का मैं शेड्यूल बता देता हूँ। अब उसके अनुसार आप इसको डेढ़ घंटे तक भी ले जा सकते हैं और इसको हाफ एन आवर 45 मिनट्स तक भी ला सकते हैं। तो देखिए जनरली बहुत ज़्यादा देर आपको रीड नहीं करनी है। अगर आप एनसीईआरटी और एस पढ़ रहे हैं, ये दोनों चीज़ पढ़ रहे हैं, तो अगर एस पढ़ रहे हैं तो आपको तीन से चार टॉपिक, दो से तीन टॉपिक भी कर सकते हैं, आपको कवर करना है दो से तीन टॉपिक, ज़्यादा नहीं। कितने एस चांस है, दो से तीन, और एनसीईआरटी से आपके हिसाब से जितना आप ज़्यादा पढ़ सकते हैं उतना आप इसको रीड करिएगा एनसीईआरटी से जितना आपको चाहिए। तो यहाँ से आप दो से तीन टॉपिक कवर कर लिए। इस टाइम ड्यूरेशन में आपका वीडियो ऐड नहीं है, इस टाइम ड्यूरेशन में आपका वीडियो से जो आप कंटेंट पढ़ते हैं वो ऐड नहीं है एक घंटे के ड्यूरेशन में। ये आपको मैनेज करना, आप कैसे करिएगा। तो जनरली अगर करते भी है तो 15 मिनट्स टू 20 मिनट्स का आप वीडियो, कोई भी अगर छोटा-छोटा क्लिप है या फिर आप एक बड़ा वाला वीडियो को ही 15 मिनट्स टू 20 मिनट्स का टाइम ड्यूरेशन मान के चलिए, वहाँ से आप कवर कर सकते हैं, या फुल देख लीजिए। एक घंटे जिस दिन साइंस नहीं पढ़ने की इच्छा, जहाँ खुद से सेल्फ पढ़ने की इच्छा नहीं है, वहाँ आप एक घंटे का किसी का वीडियो देख लीजिए, वो आपको माइंड मेकअप करना है हमें क्या करना है। तो यहाँ से दो से तीन आपको टॉपिक कवर करने, टॉपिक कवर करने के बाद आपको क्या करना है कि उससे रिलेटेड अगर वीडियो, अगर दिक्कत जो भी है उससे रिलेटेड वीडियो आप देख लें, नहीं दिक्कत है तो इससे काम करने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आपको दिक्कत नहीं है उस टॉपिक से रिलेटेड तो आप वीडियो ना देखें।
तो यहाँ वीडियो ना देखेंगे अगर जिससे दिक्कत नहीं है तो वो क्या करेंगे, वो डायरेक्ट MCQ पे आ जाएंगे क्या? हाँ, वो अब क्या करेंगे, जैसे इन लोगों के पास तो थ्योरी जनरेट हो गया, अब थ्योरी जनरेट हो गया। अच्छा देखिए, जिनको अभी भी दिक्कत हो रही है, मतलब ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, फिर भी दिक्कत हो रही है, आप दोनों जगहों से पॉइंट वाइज नोट्स लिख सकते हैं। एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि डिजिटल का ज़माना आ गया, पूरी तरीके से आप नोट्स सर्च करिए, नोट्स आपको मिल जाते हैं। तो जब नोट्स आपको बने बनाए मिल जाते हैं तो आप लिखने का काम नहीं करते। अगर नोट्स आपको पीडीएफ के फॉर्म में है तो आपने उसे या तो पीसी में सेव करके रख लिया या फिर कहीं से प्रिंट आउट निकलवा के आपने रख लिया। जबकि होना ये चाहिए कि आपको नोट्स प्रोवाइड हो जाने के बावजूद आप उसको रिटर्न वर्क करें, मतलब खुद से उसको नोट डाउन करें। तो काम आपको रिटर्न वे में ज़्यादा करना है। तो आप रिटर्न वर्क ज़्यादा करिएगा तो रिटर्न वर्क करने से आप फ़ायदा आपको ये हो, ये होगा। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ पॉलिनोमियल, तो जब मैंने पॉलिनोमियल माइंड में रीड किया तो पॉलिनोमियल की स्पेलिंग मैं गलत नहीं लिख सकता हूँ, क्योंकि उसको लिखने के लिए मैं माइंड में रिपीट कर रहा हूँ पॉलिनोमियल पॉलिनोमियल। तो जब आप ये चीज़ रिटर्न करते हैं तो आपका माइंड भी रीड करता है, तो उस समय रीड करने की वजह से क्या होता है कि आपको वो चीज़ें ज़्यादा अच्छे से याद हो पाती है। तो आप जनरली रिटर्न वर्क पे भी ज़्यादा फोकस करें, रिटर्न बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ से आपको कॉन्सेप्ट बन गया, पूरे चैप्टर्स का आपको माइंड में कॉन्सेप्ट आ गया। आपने एनसीईआरटी पढ़ लिया, एसचांद पढ़ लिया, दोनों में से कोई एक, या फिर आप समझने के लिए दोनों पढ़ सकते हैं। आपने वीडियो से भी काम कर लिया, नोट से भी काम कर लिया। अब आपको आने, आपका थ्योरी बन के तैयार हो गया। अब आपको अगर एज अ रिटर्न क्वेश्चन भी आएगा तो आप पीछे नहीं हट सकते हैं, आपको सारा चीज़ आता होगा। या फिर अगर आपको MCQ बेस्ड भी करने तो वहां से अब आपको क्या करना है, तो देखिए MCQ आपको यहाँ से भी, एसचांद से भी और एनसीईआरटी से चार पांच क्वेश्चन ही बनते हैं, बट आप एसचांद से क्या कर सकते हैं कि वहां से आप MCQ लगा सकते हैं। तो वहां से MCQ आपको मान लीजिए जहां से भी 20 30 50 जो भी मिलने वाले हैं वहां से मिल गए। दूसरा आप कहाँ से कर सकते हैं, एक तो आप बहुत सारे पीडीएफ, अगर आप किसी भी चले वेबसाइट पे चले जाइए, गूगल पे जाके आप सर्च करिए MCQ के बारे में, वहां से भी आपको मिल जाएंगे। या फिर आप किसी जिस व्यूअर का आप वीडियो देख रहे हैं, जिस यूट्यूबर का आप वीडियो देख रहे हैं, वो भी क्या करते हैं, अब आज के समय में बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा मेहनत एफर्ट लगा रहे हैं, वहाँ से भी आपको वो कंटेंट बना बना के देते हैं, वहाँ से भी आप जाके देख सकते हैं। ऐसा मैं भी कर रहा हूँ, मेरे चैनल पे भी आपको 20 क्वेश्चन का पीडीएफ आपको अभी तीन, एक दिन अल्टरनेट में आपको करके मिल रहा है। तो जनरली करने क्या है कि आपको MCQ मेरे पास पे से भी मिल जाएगा या कोई और है उनके पास से भी मिल जाए, कहीं से भी मिल जाए, उससे कोई लेना देना आपका नहीं है। ये नहीं कि सिर्फ मेरे ही पीडीएफ को आपको बनाना है, नहीं, मैं ये कभी नहीं कहूँगा। आप किसी भी यूट्यूबर के पीडीएफ को आप डाउनलोड करिए, वहां से आप पीडीएफ का MCQ लगा सकते हैं। तो देखिए जनरली अगर आप इतने कर लिए एनसीईआरटी एशियन और जो आप बनाए हुए कंटेंट जो बना के आपको दे रहे हैं, आपको करना क्या है ना कि आप जो वन आवर हुआ इसमें फिर हमें करना क्या है। तो पहली बात कि आपको रीड करने हैं, जो टॉपिक आपने रीड की उसको अगर उसका नोट्स आपको प्रोवाइड भी है तो उस नोट्स को आपको कॉपी में रिटर्न कर लेना है। दो काम हमारा हो गया, रीड करके नोट डाउन करना है। तीसरा काम हमारा क्या होगा, तो प्रतिदिन कम से कम 20 टू 25 क्वेश्चन आपको लगाने हैं MCQ. कौन सा MCQ? अब बोलोगे सर इतना कंटेंट आएगा कहाँ से, तो जो मैंने बताया वहीं से कंटेंट आएगा। हर कोई मतलब every YouTuber, every educational channel, education channel जितने भी हैं वो सारे मेहनत कर रहे हैं आपके लिए। ऐसा नहीं है कि कोई एक पार्टिकुलर बंदा आपके लिए मेहनत कर रहा है। तो आप वहां से तरह-तरह के जाके अलग-अलग चैनलों से जाके आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। खराब ही आपको क्यों ना लगे, इजी ही क्यों ना लगे, आपको 20 टू 25 क्वेश्चन हरदम क्या करना है डेली, ये आपका मानना है। तो ये अगर मान लीजिए अभी अगर हम बात करें आज फर्स्ट ऑफ अगस्त है, तो आपको अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर में एग्जाम है, मतलब 4 महीने का प्रिपरेशन, मतलब 120 दिन, 120 को अगर आप 20 से सिर्फ मल्टीप्लाई कर देते हो तो ये आपके कितने हो जाएंगे, ये आपके हो जाएंगे 2400 लगभग क्वेश्चन आपके हो जाएंगे। तो ये बहुत ज़्यादा MCQ अगर मान लीजिए आप 2400 अगर सिर्फ आप साइंस से कर पाते तो ये बहुत ज़्यादा आपके लिए हो जाएगा। तो आप यहाँ से MCQ को कलेक्ट करना आज से ही शुरू करिए और आप इस पे थोड़ा एक दो दिन काम करके देखिएगा, अगर आपको अच्छा लगेगा तो कैरी करिएगा, नहीं अच्छा लगेगा तो आप फिर दूसरा कोई अपने हिसाब से चीज़ों को अडॉप्ट कर सकते हैं। तो 20 से 25 क्वेश्चन से लगाने का ये फायदा होगा कि रिपीटेड क्वेश्चन अब आपको हिट होगा। 2400 MCQ का मतलब है कि आपको बहुत सारा MCQ अलग-अलग जगहों से ऐसा मिलेगा जो एक दूसरे से मैच करेगा, तो आपको वो कॉन्सेप्ट बनता चला जाएगा। मतलब वहां पे आपको पेन रोकने की भी जरूरत नहीं, पढ़े tick out tick out tick out, mind को इतना आप तैयार कर लीजिए कि हर चीज आपको रटा हुआ नजर आए। तो ये चीजें हमें करनी है। तो एक घंटे में आपको 20 से 25 MCQ करने हैं। ये जो मैंने लिखा है 2 से 3 टॉपिक कवर करके आप वीडियो देख के और उसको, या वीडियो आप बाद में भी देख सकते हैं। वीडियो देख के अगर आप एक घंटे में, तो उसी को 1 घंटे 20 मिनट का ड्यूरेशन कर लीजिए। तो 1 घंटे का 20 मिनट का जब ड्यूरेशन करिएगा तो ये, ये और ये 20 से 25 क्वेश्चन का पीडीएफ, डेली आपको करने हैं, डेली। पीडीएफ कैसे लगाना है, पीडीएफ मोबाइल पे खोल लीजिए, एक छोटा सा कॉपी लिखिए, option A, option B, option C, ऐसे करके आप उसको कर लीजिएगा। तो आपका देखिए, आप देखिए बहुत सारा वर्क अपने साथ कर लिए। अगर आप एक घंटे इतने पे काम कर रहे हैं तो बहुत सारा वर्क आपने कर लिया। और स्ट्रेस नहीं देना। अगर आप एक घंटे सिर्फ साइंस पढ़ते हैं, मैथ भी पढ़ लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। अगर आप पाँच घंटे की स्टडी करते हैं तो पाँच चैप्टर की, पाँच अलग अलग सब्जेक्ट की आप प्रैक्टिस कर लीजिए। अलग अलग जगहों पे आप अलग अलग सब्जेक्ट्स का एक एक घंटा का आप शेड्यूल बना लीजिए, उसके हिसाब से पढ़ लीजिए। तो आपको ये पूरा आपने काम किया, क्या आपने बुक पढ़ा? पढ़ा। क्या आपने वीडियो देखे? देखे। क्या आपने नोट्स उससे बनाए? बनाए। उसके बाद आपने MCQ किया? किया। तो जब एग्जाम ही MCQ बेस्ड है, हमने MCQ कर लिया, थ्योरी बना लिया, फिर आपका 95% मार्क्स क्यों नहीं आएगा? तो ये आपका 95% मार्क्स जरूर से जरूर आपका 100% तो गारंटी मैं नहीं लूंगा, लेकिन 99% एकदम मैं कहूँगा कि हाँ, ये आपका एग्जाम में 95 प्लस स्कोर आपका करवा सकता है। तो प्लीज़ आप इसको फॉलो करिए और मेरे चैनल पे भी आपको कंटेंट मिल जाएंगे। जैसे मैं भी कोशिश कर रहा हूँ, जैसे तीन दिन का अभी टाइम ले रहा हूँ, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा पीडीएफ पहले तैयार कर लूँ। एक्चुअली हो क्या रहा है कि एक दिन कर रहा, एक दिन कंटेंट आता है, दूसरे दिन नहीं आ पाता है किसी मिस रीजन रीज़न की वजह से। तो मैं 10-12 पीडीएफ का पहले आपको स्टार्ट कर दूंगा। एक हफ्ते का आपको पैकेज, हर एक दिन आपको वीडियो आपको अपलोड करके आपको वहाँ पे उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करने की, ताकि आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। और आप इसलिए 95%, ये जो 95% आपको दिख रहा है, 95% ये बहुत ही ईजिली आपको गेन हो जाएगा। तो आप प्लीज़ ये वर्क एक बार करके देखिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही हमारे Telegram group या फिर आप Instagram पे हमें फॉलो कर सकते हैं, या फिर आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं जो भी क्वेरी आपको होगी। तो फिलहाल के लिए इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद और बने रहे हमारे साथ। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर आप तीनों में से तीनों करें, ठीक है। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।